Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं चुकंदर के हलवा यानी बीटरूट का हलवा। ये काफ़ी टेस्टी होते हैं और बहुत जल्दी ही बन के तैयार हो जाते हैं। इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे, ये 10 मिनट में ही बन के तैयार हो जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। यहाँ पर मैंने 1 केजी चुकंदर लिया है। इसका ऊपर का जो छिलका होता है वो निकाल करके अच्छे से इन्हें साफ कर लिया है। अब मैं इन्हें इस ग्रेटर से ग्रेट करूँगी। अब मैंने सारे बीटरूट को इसी ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब मैं चलती हूँ नेक्स्ट स्टेप की ओर। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में मैं 2 चम्मच घी डालूंगी। अब मैं ग्रेट किए हुए बीटरूट को इसमें डाल दूंगी। अब इन्हें मिक्स करके इसी तरह से 5 से 7 मिनट तक पकाना है। बीच-बीच में चेक करते रहना है, नहीं तो ये अंदर से चिपक सकता है। और इसमें मैं दूध का यूज नहीं करूँगी। आप चाहो तो दूध डाल सकते हो, लेकिन इसमें टाइम ज़्यादा लगता है, इसीलिए मैं दूध नहीं डालूँगी। इसी तरह से इसमें जो पानी होता है इससे ही ये पक जाते हैं अच्छे से। अब इन्हें पकते हुए 5 मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से सॉफ्ट भी हो चुके हैं। तो अब मैं इसमें किशमिश डाल दूँगी। किशमिश मैं पहले डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से फूल जाए। बाकी के ड्राई फ्रूट मैं बाद में डालूँगी। अब इसमें मैं 1 से 150 ग्राम के करीब चीनी डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अनुसार इसे कम या ज़्यादा कर सकते हो। चीनी डालने के बाद चीनी पानी छोड़ता है तो मैं इसे 2 मिनट तक और पका लूँगी। अब मैं इसमें कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने 1 टेबल स्पून इलायची का पाउडर डाला है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी न्यू वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। अब इसका पानी बिल्कुल सूख चुका है और ये अच्छे से भून गया है। तब इसमें मैं खोया डाल दूंगी और खोए डाल करके 1 मिनट तक पकाऊंगी। अब 1 मिनट हो चुके हैं। अब हमारी हलवा बनके तैयार हो चुकी है। ये काफ़ी टेस्टी और हेल्दी होते हैं, तो इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें। आप लोग लाइक नहीं करते हो। उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। Thank you.